नमस्ते दोस्तों, आपका अपने YouTube channel study two plus two में आपका हार्दिक स्वागत है। आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में हम EVS के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। देखिए आज के इस वीडियो में हमने जितने भी पॉइंट लिए हैं ना, वो NCERT की पुस्तक से सीधे उठाए हुए हैं, ठीक है। हमने शॉर्ट नोट्स हैं हमारे, जो कि आज हम आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं, ठीक है, इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना ये वीडियो। ये देखिए, सबसे पहले देखिए कितना इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन लिया हुआ है इसमें हमने, देखिए इसे पढ़ लेते हैं। देखिए जिगसा का खेल, देखिए जिगसा का एक खेल है, ठीक है, इसे किस तरह से खेला जाता है इसे हम पढ़ा देते थे। जिगसा में किसी चित्र के ऐसे टुकड़े होते हैं, यानी कि एक चित्र होता है उसके ऐसे टुकड़े होते हैं कि उनके मिलाने के लिए बहुत दिमाग लगाना पड़ता है। तो जिगसा एक पहेली होती है, ठीक है। मान लीजिए ये एक चित्र है, ठीक है, एक चित्र है, इसको ना हम अलग अलग भागों में इस तरह से काट देते हैं, ठीक है, इस तरह से काट देते हैं, फिर इन्हें मिला देते हैं, ठीक है, फिर उसी तरह से यहाँ का टुकड़ा यहाँ रखते हैं, यहाँ का टुकड़ा, यानी कि उसी तरह से एक पूरी पजल बन जाती है, तो उसे जो है जिगसा कहा जाता है। देखिए ctet में जो है ना, मैं बात करूँ ना ctet के, तो ये वाला क्वेश्चन जो है आपको पूछ लिया गया है, ठीक है, ये वाला जिगसा से खेलने संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछा गया। देखिए नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। देखिए मशहूर कलाकार, देखिए विष्णु घेंगालकर, देखिए मशहूर कलाकार है विष्णु घेंगालकर, जो कि मध्य प्रदेश इंदौर के निवासी हैं, ठीक है। सूखे पत्तों से जो है ये चित्र बनाते हैं, ठीक है, सूखे पत्तों से चित्र बनाते हैं आपका, ठीक है। और देखिए ये वाला इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये आपका देखिए ये ना आपका ctet में पूछा जा चुका है, ठीक है, ctet में क्वेश्चन पूछा जाता है और बार बार पूछा जाता है, ठीक है, कि मशहूर के मशहूर कलाकार विष्णु घेंगालकर जो है कहाँ से रहने वाले हैं, ठीक है, तो मध्य प्रदेश इंदौर के रहने वाले हैं। और ये जो है सूखे पत्तों से जो है चित्र बनाते हैं, ठीक है, सूखे पत्तों से जो है चित्र बनाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए ये कुछ भोजन के पदार्थ भोजन के हैं, ठीक है, ये देखिए भोजन के कुछ रूप दिए हुए हैं, ठीक है, ये आपके जो है ना सीधा हमने NCERT से उठाया, ठीक है। इन तरह से देखिए ctet में जो है क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं, ठीक है। कप्पा, देखिए कप्पा एक भोजन का प्रकार है, टेपेकोवा कहा जाता है, ठीक है, टेपोकोवा, देखिए ये भी आपका ctet में पूछ लिया गया है कि टेपोकोवा क्या है, तो टेपोकोवा जो है भोजन का प्रकार है, ठीक है। वहीं अगर मैं बात करूँ तो हर जगह पर देखिए अलग अलग चीज़ को खाया जाता है, ठीक है। देखिए हांगकांग में सांप को खाया जाता है, ठीक है, भारत में सांप वगैरह नहीं खाते, लेकिन हांगकांग में सांप को चाहकर खाया जाता है। वहीं अगर आप बात करूँ तो कश्मीर में देखिए कश्मीर में मछली जो है पोसी बहुत ही मनपसंद जो है भोजन कहा जाता है, ठीक है। अगर हम बात करूँ केरल में, तो केरल के देखिए नारियल की करी, देखिए नारियल की करी और टेपोकोवा, देखिए दोनों ही जो है आपके भोजन के प्रकार हैं जो कि केरल में प्रचलित है, ठीक है। पूरा एग्जाम में पूछा जाता है कि टेपोकोवा भोजन जो है आपका कहाँ से है, तो केरल का एक प्रसिद्ध भोजन है, ठीक है, टेपोकोवा, ठीक है। और वहाँ पर नारियल की कढ़ी भी जो है केरल में ही बनती है, ठीक है, प्रचलित भोजन है, ठीक है। इस तरह के देखिए क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं आपके ctet वगैरह में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए पक्षियों के पंख उड़ने में मदद करते हैं। देखिए पक्षियों के पंख जो है ना उड़ने में मदद करते हैं और उनके शरीर को जो है गर्म करते हैं, ठीक है। एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है, पक्ष के पक्षियों का शरीर शरीर जो है किस तरह से गर्म रहता है, तो उनके पंखों के माध्यम से, ठीक है, उनके पंख जो है आपको गर्म रखते हैं शरीर को, उनको उड़ने में मदद करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं ब्रेल लिपि, देखिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ब्रेल लिपि, ठीक है। लुइस ब्रेल जो है, देखिए एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है कि लुइस ब्रेल जो है कहाँ के निवासी थे, तो फ्रांस के निवासी थे, ठीक है। लुइस ब्रेल ने जो है ब्रेल लिपि का ब्रेल लिपि का जो है प्रचलन किया था, इनका आविष्कार किया था ब्रेल लिपि। देखिए ब्रेल लिपि में तो छह बिंदु होते हैं, ठीक है। ब्रेल लिपि जो है ना वो छह बिंदुओं पर आधारित है। एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि ब्रेल लिपि जो कितने बिंदुओं पर आधारित है, तो छह बिंदुओं पर आधारित है, ठीक है। ब्रेल लिपि का जो आविष्कार किया था वो लुइस ब्रेल ने किया था, ठीक है। ये अंधों के लिए, कभी कभी एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि अंधों की लिपि को किस नाम से जाना जाता है, तो अंधों की लिपि होती है ब्रेल लिपि, ठीक है। जैसे कि लुइस ब्रेल ने इसका आविष्कार किया था और इसमें जो ये भी जो लिपि है वो छह बिंदुओं पर आधारित है, ठीक है। आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं, देखिए हाँ ये देखिए घर के कुछ प्रकार दिए गए, देखिए इसमें ना घर ctet के एग्जाम में क्या होता है कि घर के कुछ ना प्रकार पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। ठीक है, आगे यदि आप NCERT की पर्यावरण की किताबें पढ़ेंगे ना तो आप उसमें ये पाएंगे, तो इन सभी पॉइंटों ये हमने वहीं से डायरेक्ट उठाए हुए हैं, ठीक है। हमारे कुछ शॉर्ट्स नोट्स थे हमारे पास जिन पर हमने ये बनाए हुए हैं, ठीक है। उन्हीं शॉर्ट्स नोट्स को इस वीडियो के माध्यम से हमको कवर करवा रहे हैं, ठीक है। ठीक है, घर के कुछ प्रकार देख लेते हैं। देखिए असम में देखिए किस तरह के घर मिलते हैं, ठीक है। जमीन से लगभग 10-12 फीट ऊपर होते हैं। देखिए असम में जो घर पाए जाते हैं ना, जमीन से लगभग 10-12 फुट ऊपर होते हैं, ठीक है। जमीन से यानी कि क्या होता है कि जब जमीन पर कुछ बम्बो बम्बो लगाया दिया जाता है, उन बम्बुओं के ऊपर यानी कि जब बम्बुओं के ऊपर जो है घर बनाया जाता है, ठीक है, क्योंकि असम में जो है पानी वानी का कुछ ज़्यादा इशू होता है, ठीक है। अगला देखते हैं कि मनाली, ठीक है, मनाली में पत्थर या लकड़ी के घर मिलते हैं। देखिए पत्थर या तो पत्थर के घर मिलेंगे मनाली में या फिर लकड़ियों के घर मिलेंगे। वहीं अगर हम बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान में जो मिट्टी के घर मिलते हैं, मिट्टी के घर और मिट्टी के घर में भी मोटी दीवारें होती हैं और छतें जो है ना कंकरीली झाड़ियों से बनी होती है। देखिए मिट्टी के घर और छत मोटी दीवारें क्यों होती है इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखिए होता क्या है कि राजस्थान में जो है ना काफ़ी गर्म हवाएं चलती है, ठीक है। मिट्टी की दीवारें काफ़ी मोटी मोटी इसलिए बनाई जाती हैं ताकि घर के अंदर का जो तापमान है, ठीक है, वो जल्दी से गर्म ना हो सके, जिसके लिए मोटी मोटी दीवारें बनाई जाती हैं, ठीक है। देखिए ctet में पूछ लिया जाता है, ठीक है, कि जब के असम से, देखिए असम के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि उसमें चार ऑप्शन होते हैं, ठीक है, और उनमें से कोई एक ऑप्शन हमें छांटना होता है जो कि गलत होता है, ठीक है। तो ज़मीन से लगभग कितने फीट ऊपर होते हैं, तो ये भी एक ऑप्शन होता है कि, कि 10 से 12 फीट जो है घर ऊपर होते हैं, ठीक है। वहीं अगर पूछ रहा था कि मनाली में पत्थर या लकड़ी के घर बनाए, राजस्थान में आ, मिट्टी के घर होते हैं, ठीक है, और मोटी दीवारें और छतें कंकरीली ईंट की बनी होती हैं, ठीक है।
इस तरह के क्वेश्चन देखिए पूछ लिए जाते हैं। वहाँ अगर बात करते हैं कि आंगन में गड्ढा बनाकर उसे पक्का करके टाँका बनाते हैं, ठीक है। टाँका जो है ना, टाँका जो है आपका राजस्थान में ही बनाया जाता है, ठीक है। आंगन में क्या होता है, आंगन में घर के बीचों बीच, घर के आंगन होता है उसमें बीचों बीच एक गड्ढा कर लेते हैं, उसे पक्का करके ना उसके अंदर टाँका बनाया जाता है, ठीक है। राजस्थान की बात की जा रही है यहाँ पर, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिए गए हैं, ठीक है। अगला देखते हैं, ये देखिए अगला देखिए केरल के बारे में पढ़ा है, देखिए केरल के, ठीक है, कुछ भागों में बच्चे पढ़ाई, ठीक है, कुछ भागों में पूछ लेते हैं, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, देखिए ये वाला पॉइंट देखिए इंपॉर्टेंट है। देखिए केरल के लिए वल्लम, देखिए वल्लम क्या होता है, देखिए वल, ये भी पूछ लिया गया है कि वल्लम क्या होता है, लकड़ी से बनी एक छोटी नाव को जो केरल में वल्लम कहा जाता है, में बैठकर स्कूल जाते हैं। देखिए बच्चे जो है ना स्कूल जाने के लिए जो है नदी को पार करते हैं, ठीक है, किसके माध्यम से, वल्लम। देखिए वल्लम क्या होता है, लकड़ी से बनी एक छोटी नाव होती है, इसमें बैठकर बच्चे स्कूल जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आइए देखिए हमारा अगला पॉइंट देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसे मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ठीक है, ताकि एक ही पेज पर आ जाए, ठीक है। ये देखिए आ गया, इसे देख लेते हैं। देखिए असम में बांस के पुल, ठीक है, असम में ना बांस, देखिए बांस के पुल होते हैं, ठीक है, बांस के पुल होते हैं। लद्दाख में ट्रॉली, राजस्थान में ऊँट, ठीक है, गुजरात में जुगाड़ और उत्तराखंड में पथरीले रास्तों को पार कर कर बच्चे स्कूल जाते हैं। देखिए इस तरह के जो पॉइंट है ना, जितने भी पॉइंट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आपके ctet में पूछे जाते हैं, ठीक है, कि असम में जो है बच्चे स्कूल जाने के लिए बांस के पुलों का प्रयोग करते हैं, लद्दाख में बात करें तो ट्रॉली का प्रयोग करते हैं, और राजस्थान में देखिए ऊँट पर बैठकर जो है बच्चे स्कूल जाते हैं। वहीं अगर मैं गुजरात की बात करूँ तो गुजरात में जो है जुगाड़ बहुत चलते हैं, ठीक है, जुगाड़ एक परिवहन साधन है, ठीक है, तो जुगाड़ में बैठकर बच्चे स्कूल जाते हैं। और वहीं बात करूँ मैं उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड में देखिए पथरीले रास्ते हैं जिन्हें पार कर कर बच्चे स्कूल पढ़ने के लिए जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला पॉइंट देखिए, देखिए वाला, जानवर की खाल पर डिजाइन उनके शरीर पर बाल होने के कारण होते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो जानवरों में जो अलग अलग तरह के जो डिजाइन होते हैं ना उनके शरीर पर, ये उनके बाल के द्वारा होते हैं, ठीक है, बाल के द्वारा जो है जानवर की खाल के ऊपर ये डिजाइन बनते हैं, ठीक है। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए इस तरह के जितने भी पॉइंट है ना, ये हमने सीधा सीधा आपका NCERT से किताबों से उठाए हैं, ठीक है, NCERT, ठीक है, NCERT की डायरेक्ट किताबों से उठाए हुए हैं, ठीक है। ये एक एक पॉइंट काफ़ी बेनिफिट होगा इन पॉइंटों के माध्यम से, ठीक है। आप इन्हें ना पॉइंटों को याद कर लीजिएगा, ठीक है। ctet में इन्हीं पॉइंटों से आपके सवाल पूछे जाते हैं आपके इन्वायरमेंटल स्टडीज़ में, ठीक है। अगला पॉइंट पढ़ते हैं, देखिए ये वाला पॉइंट पढ़ लेते हैं, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाला। जिन जानवर के कान बाहर दिखाई देते हैं ना, देखिए जिन जानवर के कान बाहर की तरफ दिखाते हैं उनके शरीर पर बाल होते हैं। देखिए जिनके जिस किसी भी जानवर के जो है कान जो है बाहर की तरफ है ना, उनके शरीर पर बाल होते हैं तथा वे बच्चे देते हैं, ठीक है। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देखिए मैं इसे दोबारा से आपको कवर करवा देता हूँ, ठीक है। देखिए ये देखिए इसे आप देखिए अच्छे से पढ़िए, ठीक है। जिन जानवर के कान बाहर दिखाई देते हैं उनके शरीर पर बाल होते हैं, बिल्कुल, और वो बच्चे देते हैं, ठीक है, वे बच्चे देते हैं। एक पॉइंट आप तो ये देख लिया था कि दूसरा पॉइंट पढ़ते हैं, देते हैं, ठीक है। और दूसरा पॉइंट हम देख लेते हैं, थोड़ा सा इसे देख लेते हैं। देखिए, और जिनके देखिए जिनके जो हैं जिनके कान जो है बाहर दिखाई नहीं देते हैं उनके शरीर पर बाल नहीं होते और वो अंडे देते हैं, ठीक है। इसे आप अच्छे से कवर कर लिए। देखिए जिन जानवरों के कान जो बाहर की तरफ होते हैं उनके शरीर पर बाल होते हैं और बच्चे देते हैं, लेकिन उसी के अपोजिट की बात पर करूँ मैं, जिनके कान जो बाहर नहीं दिखाई देते उनके शरीर पर बाल भी नहीं होते और वे अंडे देते हैं। देखिए ctet में ये क्वेश्चन, ctet में जो ना ये वाला पॉइंट पूछ लिया गया है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप इसे स्किप मत कीजिएगा बिल्कुल भी, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं। देखिए ये वाला पॉइंट देखिए, देखिए देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए हाथी के बारे में लिखा हुआ है, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इससे क्वेश्चन बनता है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है आपका, जिसमें ctet में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है EVS में। देखिए हाथी के ऊपर, ठीक है, देखिए इसे हम पढ़ लेते हैं। इसमें लिखा है कि एक बड़ा हाथी एक दिन में 100 किलोग्राम से ज़्यादा पत्ती और झाड़ियाँ खा लेता है। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो एक दिन में जो एक बड़ा हाथी जो है ना 100 किलोग्राम से ज़्यादा पत्ती और झाड़ियाँ खा लेता है। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, ये एग्जाम में पूछ लिया गया है। और एक दिन में 2 से 4 घंटे सोता है। देखिए जानवरों के क्या सोने के ऊपर भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो 2 से 4 घंटे सोता है और 100 किलोग्राम से भी ज़्यादा झाड़ियाँ और पत्ती खा लेता है, ठीक है। और अगला पॉइंट देखिए आगे क्या लिखा है कि कानों को हिलाकर अपनी हवा करके पंखे का काम करता है। देखिए कानों जो कानों को इतने बड़े बड़े कान होते हैं ना हाथियों के, उन्हें वे हिलाते हैं और पंखे की तरह जो है अपनी हवा करते हैं, ठीक है। अगला देखिए, अगला पॉइंट क्या लिखा है कि तो देखिए अगले पॉइंट में लिखा है कि झुंड में केवल हथनियाँ रहती हैं, ठीक है। देखिए झुंड में जो है ना वो केवल हथनियाँ ही रहते हैं। देखिए झुंड में कभी भी ना आपको हाथी नहीं मिलेंगे, देखिए ये फैक्ट है। अगर आपको झुंड में काफ़ी सारी हाथी मिल रहे हैं तो वो हथनियाँ होती हैं, ना कि हाथी होते हैं। और बच्चे भी रहते हैं, देखिए बच्चे भी रहते हैं, ठीक है, उसी झुंड में बच्चे और हथनियाँ मिलते हैं। देखिए सबसे अगला पॉइंट लगा है कि सबसे बुजुर्ग हथनी पूरे झुंड की नेता होती है। देखिए सबसे बुजुर्ग जो हथनी होती है ना पूरे झुंड की जो है नेता होती है, ठीक है। इसे देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देखिए इसे आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। ctet में इससे जो है क्वेश्चन पूछ लिया गया है, ठीक है, और आगे भी क्वेश्चन पूछा जाएगा इस वाले पॉइंट से, ठीक है। इसे मैं एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ। देखिए एक बड़ा हाथी जो होता है ना वो एक दिन में 100 किलोग्राम से ज़्यादा जो है झाड़ी और पत्तियाँ खा लेता है, ठीक है, और 2 से 4 घंटे सोता है तथा अपने कानों को हिलाकर जो है ना वो पंखे का काम करता है, ठीक है। और झुंड में केवल हथनियाँ ही रहती हैं, झुंड में हाथी आपको नहीं मिलेगा, हथनी और उसके बच्चे मिलते हैं, ठीक है। और सबसे बुजुर्ग जो हथनी होती है ना वो पूरे झुंड की जो है नेता होती है, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट को कवर करते हैं। ये देखिए इस वाले पॉइंट को हमने काफ़ी अच्छे से कवर कर लिया, ठीक है। अगले में देखते हैं झुंड में 10-12 हथनियाँ और बच्चे होते हैं। देखिए ये भी पॉइंट पूछ लिया जाता है, ठीक है। ये देखिए झुंड में जो है 10-12 हथनियाँ और बच्चे होते हैं, ठीक है। और हाथी 14-15 साल तक झुंड में रहते हैं, यानी कि हाथी जो जो छोटे बच्चे होते हैं ना वो 14-15 साल तक ही रहते हैं और उसके बाद वो जो है झुंड को छोड़ देते हैं, फिर वे आपको झुंड छोड़कर अकेले रहते हैं। देखिए हाथी जो है झुंड छोड़कर जो है फिर अकेले रहते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं।
देखिए अगला पॉइंट पढ़ लेते हैं। देखिए एक तीन महीने बच्चे का वजन जो है ना 200 किलोग्राम होता है, ठीक है। एक तीन महीने के हाथी के बच्चे का वजन जो है ना वो 200 किलोग्राम तक हो सकता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप याद कर लीजिए। ये वाला पॉइंट जो है ना आपका ctet में पूछा गया है, ठीक है, अच्छा इंपॉर्टेंट है। देखिए आगे देखते हैं, आ, ये देखिए हम आ, ओके, हम अगले वाले क्वेश्चन पर देखिए राजस्थान में देखिए राजस्थान में जोधपुर में विश्नोई लोग जो है ना पेड़ों और जानवरों की रक्षा करते हैं। देखिए राजस्थान में विश्नोई एक संगठन है लोगों का, विश्नोई, जो कि आपका जंगलों में जानवरों और पेड़ों की जो है ना सुरक्षा करते हैं, यानी कि पेड़ों की सुरक्षा करते हैं, उनकी कटाई करना, जो उन पर जो अवैध कटान होते हैं ना उन पर आपको उन पर जो है रोक लगाते हैं, ठीक है। तो जानवरों की जो है रक्षा भी करते हैं। कौन करते हैं? विश विश्नोई, ठीक है, विश्नोई व्यक्तियों का एक संगठन है, ठीक है, राजस्थान में, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे ctet में क्वेश्चन पूछ लिया गया है, विश्नोई लोग हैं जो पेड़ों का संरक्षण के लिए जाने जाते हैं, वो कहाँ कहाँ के निवासी हैं, कहाँ पर रहते हैं? तो राजस्थान के जोधपुर में रहते हैं, ठीक है, राजस्थान के जोधपुर में विश्नोई लोग, ठीक है। इंपॉर्टेंट पूछता है एग्जाम में आपको सीधा पूछ लिया जाता है, ठीक है। देखिए दोस्तों, यदि आपको ये लगता है कि इस वीडियो के माध्यम से आपकी थोड़ी भी हेल्प हो सकती है तो हमारी इस वीडियो को प्लीज़ लाइक तथा अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तथा हमारे YouTube channel study two plus two, हमारा जो यूट्यूब चैनल है इसको आप जो है सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आगे में आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो ये जो जितने भी पॉइंट है ना वो हमने सीधा ctet की बुक से ही उठाए, सीधा डायरेक्ट ctet की बुक से उठाए हैं, ठीक है। और कुछ पॉइंट जो है हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपरों से उठाए हैं, ठीक है। तो आज ये इन वीडियो को आप जरूर देखिएगा, ठीक है, इस वाले वीडियो को, और अंतिम तक अंतिम तक जरूर देखा, ठीक है। एक एक पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे पढ़ते हैं खेजड़ी। देखिए खेजड़ी के बारे में पढ़ लेते हैं। खेजड़ी राजस्थानी इलाके में पाया जाने वाला पेड़ है। देखिए खेजड़ी जो है ना ये पर राजस्थानी इलाके में पाया जाने वाला एक पेड़ है, ठीक है। एग्जाम में ये भी पूछ लेता है कि खेजड़ी पेड़ जो है कहाँ पर पाया जाता है, तो रेगिस्तान के इलाकों में पाया जाता है, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, देखिए ये देखिए आगे पढ़ते हैं, देखिए राजस्थान में पाया जाता है, इलाके में पाया जाता है पेड़, ठीक है। इसे पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। देखिए खेजड़ी जो पेड़ होता है इसे पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। देखिए राजस्थान में वैसे ही पानी की बहुत कमी है, ठीक है, चारों तरफ सूखा ही सूखा होता है और रेतीला होता है, ठीक है। इसे पानी की जो ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, इसीलिए जो है राजस्थान में आसानी से उग जाता है। देखिए पेड़ की देखिए पेड़ की देखिए पेड़ के प्रयोग देखिए कहाँ कहाँ पर कर किए जाते हैं। देखिए पेड़ की लकड़ी, देखिए पेड़ की लकड़ी में जो कीड़ा नहीं लगता। देखिए खेजड़ी जो एक पेड़ है ना इसमें लकड़ी में जो कीड़ा नहीं लगता है। देखिए पेड़ की छाल की जो दवा बनाई जाती है, देखिए पेड़ की जो छाल की जो दवाई बनाई जाती है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लीजिए। देखिए इस लकड़ी को एक तो खेजड़ी एक वृक्ष है जो कि राजस्थान में पाया जाता है, दूसरा इस लकड़ी में कभी कीड़ा नहीं लगता, तीसरा पॉइंट है कि इस लकड़ी की जो छाल होती है ना उसकी दवा बनती है, ठीक है। और आगे देख लेते हैं फोर्थ पॉइंट देख लेते हैं। देखिए पेड़ की पेड़ पर जो फलियाँ लगती हैं उस पेड़ की जो है ना सब्जी बनाई जाती है। देखिए पेड़ पर फलियाँ लगती हैं उसकी सब्जियाँ बनाई जाती है और पत्तियाँ देखिए जानवर खाते हैं। देखिए खेजड़ी एक कितना इंपॉर्टेंट पेड़ है। देखिए खेजड़ी नाम याद कर लीजिए, खेजड़ी, ये इसे मैं थोड़ा सा आप एक ही बार में बता देता हूँ, ठीक है।
देखिए खेजड़ी एक पेड़ है जो कि राजस्थान इलाके में पाया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि लकड़ी को किसी भी प्रकार का कोई कीड़ा नहीं लगता है और जो लकड़ी पेड़ के ऊपर जो छाल होती है ना उसकी दवाई बनाई जाती है और पेड़ पर जो फलियां बनती है, फलियां लगती हैं, उसकी सब्जी बनाई जाती है और पेड़ की पत्तियां जो हैं उसे जानवर खाते हैं। देखिए कितना इंपॉर्टेंट पेड़ है, ठीक है, अपना कितना योगदान देता है, देने योगदान देता है वो अन्य व्यक्तियों के लिए, ठीक है। हर एक चीज़ इस्तेमाल की जाती है उस पेड़ की, खेजड़ी, ठीक है। देखिए ये हमारा लास्ट पॉइंट है, ठीक है। इस लास्ट पॉइंट को हम जल्दी से कवर कर लेते हैं। अक्टूबर से दिसंबर मधुमक्खी का अंडे देने का समय होता है। देखिए इंपॉर्टेंट, देखिए ये वाला पॉइंट देखिए इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद कर लिए, ठीक है। ये आपका CTET में डायरेक्ट पूछा गया है, ठीक है, और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ये ये जो है पॉइंट जो है डायरेक्ट पूछा जाता है, ठीक है। ये सीधा NCERT की बुक से हमने लिया है, ठीक है। तो अक्टूबर से दिसंबर तक मधुमक्खियों का अंडे देने का समय होता है। देखिए इन कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अक्टूबर से दिसंबर तक मधुमक्खियों का अंडे देने का समय होता है, ठीक है। अगर अगला पॉइंट पढ़ते थे, यह समय मधुमक्खी पालन शुरू करने का। देखिए मधुमक्खियों का जो पालन अगर आप करते हैं तो अक्टूबर से नवंबर में करता है सबसे अच्छा समय माना जाता है, ठीक है। ठीक है, सबसे अच्छा समय माना जाता है मधुमक्खी पालन करने के लिए अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक का, ठीक है। अक्टूबर तो अक्टूबर से दिसंबर जो है मधुमक्खी पालन का, मधुमक्खी पालन जो है करती है, ठीक है। अंडे देने का समय होता है, ठीक है। देखिए इस ये वीडियो काफ़ी लंबा होने वाला है, ठीक है। तो इस वीडियो को हम यहीं पर।